सिकायतें, पती पतनी काफी दिनों के बाद आज एक साथ बैठ कर चाय पी रही थे, क्योंकि आज उनकी साधी के 25 वी साल गिरे थी, पहले की तरह वहे अब साथ में समय नहीं बिताते थे, ज्यादा साथ में एक दूसरी के पाश बैठते नहीं थे, पता नहीं किन कारणों से उन दोनों के बीच के दूरी बढ़ती जा रही थी, चाय पीते पीते पतनी ने चुप्पी तोड़ती हुई कहा, मुझे आपसे बहुत कुछ कहना है, आपको बहुत कुछ बताना है, लेकिन अब हमारी पाश एक दूसरी के लिए समय ही नहीं है, मैंने इस बारे में बहुत सुचा है, और मैंने इस समस्या से निपटनी का एक उपए निकाला है, अगर आप राजी हों तो बताती हूँ, पती नी सीर हिला कर हामी भरी, पतनी ने टेबल के डूर से दो डारी निकाली और बोली, मैं यहे दो डारी लिकर आई हूँ, एक आपकी लिए और एक मीरी आज के बाद हम दोनों एक दूसरी से जो भी सिकायते हूँगी, वहे हम अपनी अपनी डारी में लिक कर रखेंगे, एक साल बाद जब हमारी 26 भी अनिवर्सरी आएगी, तब हम उसी खोल कर पड़ेंगे, तब हमें एक दूसरों की उन चीजों बायादतों के बारी में पता चलेगा, जो हमें नहीं पसंद है, और हम उने सुधार पाएंगे, या कोई उपाई कर पाएंगे, पती को भी पतनी का आइडिया पसंद आया, और उसी दिन से डारी में लिखना सुरू हो गया, देखते ही देखते एक बर्स बीत गया, और 26 भी अनिवर्सरी का दिन आ गया पती पतनी दोनों ही डाइनिंग टेवल पर बैटकर चाय पी रही थी, और पास में दोनों की अपनी अपनी डारी रखी हुई थी, जो उन्होंनी एक दूसरी के साथ बदल दी, चाय खत्म करके पहले पती ने पतनी की डारी पढ़नी सुरू की, उस डारी में काफी सारी सिक जायते थी, जैसे कि आज होटल में ले जाने के लिए बादा किया था, लेकिन फिर भी नहीं लेकर गए, आज मेरे माई के से मैमान आई थी, उनके साथ पती ने अच्छी से बात नहीं की, कितने महीनों बाद, आज मेरे लिए साड़ी लाई, लेकिन पुरानी टेजाइन की आज मेरे सीरियल देखने के समय पती ने चैनल बदल कर न्यूज लगा दी, आज गीला तोलिया सोफी पर छोड़ दिया, ऐसी कई सारी सिकायते थी, डायरी को पढ़ते पढ़ते पती की आँखों में आशू आ गए, पती को काफी अफसोस हुआ, वो अपने पतनी से बोला, मुझे इन गलतियों के बारी में ऐसास ही नहीं था, लेकिन अब मैं तुमसे बादा करता हूँ, कि ऐसी गलतियां मैं अब फिर से नहीं दो रहूंगा, अब पतनी ने पती की डायरी खोली, पतनी ने डायरी की कई सारी पनी पल्टी, लेकिन वहे पूरी तरह से खाली थी, क अखरी पनना देखो, मैंने उसी पर लिखा है, उस पननी पर लिखा था, तुमने मेरी लिए और मेरी परिवार के लिए इतने सालों से जो त्याग किया है, और हम सबको इतना प्यार दिया है, उसके आगे में तुम्हारी खेलाब इस डारी में कुछ भी नहीं लिख सकता, और इससे भी जरूरी मुझे कभी तुम में कोई कमी देखने की इच्छा हुई ही नहीं, ऐसा नहीं है कि तुम में कोई कमी नहीं है, लेकिन तुम्हारी प्यान समरपड और त्याक के आगे तुम्हारी कोई भी कमी बहुत छोटी है, मेरी अंगिनत गलतियों को नजर अंदाज करके तुमने इस कठिन जीवन में मेरा मेरे साई की तरह साथ दिया है और हमीशा मेरे साथ खड़ी रही, तुम ही बताओ कोई भी अपने ही साई में दूस निकाले तो कैसे निकाले, अब पत्नी की आखे नम थी, पत्नी ने पत्ती क हां से अपने सिकायतों की डारी ले ली और उसी जला दिया, पत्ती पत्नी का रिष्टा एक दूसरी पर भी स्पास पर ठीका होता है, और उसी से वह मजबूत होता है, उम्र की एक दोर में पत्ती पत्नी को एक बात अच्छे से समझ लेनी चाहिए, कि एक दूसरी में गलति और कमिया निकालने के बज़ाए अगर यहे याद रखा जाए कि उसके साथी ने उसके लिए कितना त्याग किया है तो इससे उसका रिष्टा और भी ज़्यादा मजबूत ही होगा दोस्तो छोटी सी इस कहानी को सोनाने की पीछे मेरा प्रयास है कि इन दिनों पती पत्नी में बढ़ती जा रही दुर्या कम हो सके और खस कर गलत फैमियों की बज़े से या सिर्बात ना करनी की बज़े से बढ़ती जा रही दुर्यों को आरम से सांती से बैट कर बात करके कम क किया जा सकता है या खत्म भी किया जा सकता है धन बाद दोस्तों अगर यह मेरी कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें